Everyone, my name is Naz and I welcome to you in my channel Naz Pathshala. Today I am going to take CBSE class 10 English Language and Literature. In this video I am going to teach you question paper design 2020 and 21. इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि आपका जो 2020-21 में जो बोर्ड एग्ज़ाम है उसमें किस टाइप से आप लोगों की जो है क्वेश्चन पेपर की डिज़ाइन रहेगी, क्या फॉर्मेट रहेगा, किस टाइप से क्वेश्चंस आएंगे, कौन-कौन से आएंगे, कितने मार्क्स के आने वाले हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे हम आज इस वीडियो में। So let's start. English language and literature. आज जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ आपको कि आज हम जो है जो अभी सीबीएसई ने लेटेस्ट जो, अ, क्वेश्चन पेपर जारी किया है वो किस हिसाब से आप लोगों के मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होगा, किस तरीके से आपका जो है पेपर बन के आएगा 2020-21 में जो आपका बोर्ड एग्ज़ाम होने वाले हैं उसमें किस टाइप से आपका पेपर बन के आएगा। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे CBSE class 10 English language and literature code 184 section wise weightage. अब किस हिसाब से कितने सेक्शन आएंगे, जैसे लास्ट ईयर तक आपका जो पेपर बन के आता था उसमें थोड़ा वेरिएशन था, इस बार आप लोगों का जो है 30% डिडक्ट हो चुका है कोर्स, तो अब किस हिसाब से आप लोगों का जो है 2020-21 में जो है पेपर बन के आएगा, आज वो हम इस वीडियो में देखेंगे। So let's start section wise weightage. So 10 class जो सीबीएसई है इसमें आप लोगों की जो है तीन जो सेक्शन के अंदर पेपर आएगा वो है first reading skills, second writing skills with grammar and C literature text book and supplementary reading. Okay, paper आप लोगों का 80 मार्क्स का ही रहेगा। फर्स्ट पार्ट अब हम देखते हैं रीडिंग सेक्शन। रीडिंग सेक्शन में आपकी क्या आएगा, ये है 20 मार्क्स का जो है पेपर आएगा आप लोगों का, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका रहेगा multi choice questions based on discursive passage of 400 and 450 words to test interference, evaluation and vocabulary. 10 out of 12 question to be answered. इसमें आपके जो है multi choice type question answer आएंगे, जिसमें जो है पैसेज आएगा, आपको वर्ड दे रखे होंगे, जिसमें टेस्ट किया जाएगा आपका कि आपने जो कुछ भी उस पैसेज में पढ़ा है उसमें आपने क्या व्याख्या की है, क्या देखा है आपने, क्या परखा है उसमें, और वोकैबुलरी जो उसमें वर्ड वगैरह है, मीनिंग वगैरह है, उससे रिलेटेड, जिसमें आपको 10 क्वेश्चन जो है करने हैं 12 क्वेश्चन में से। आपको 12 क्वेश्चन दे रखे होंगे, उसमें से आपको 10 अटेम्प्ट करने हैं और पर क्वेश्चन जो है 1 मार्क्स का होगा, total 10 marks. Okay, next question है आपका Second, multiple choice questions based on a case based factual passage with visual input और statistical data, charts etcetera for 300 और 350 words to test analysis and interpretation. 10 out of 12 questions to be answered. Okay, इसमें आपको जो है, इसमें भी मल्टी चॉइस क्वेश्चंस आएंगे और इसमें केस बेस्ड आएगा। जैसे कोई भी, अ, टॉपिक ले सकते हैं वो, जिसे किसी का भी केस बेस्ड हो सकता है, जिसमें फैक्चुअल होगा। फैक्चुअल इज द सेंस कि वो किसी भी फैक्ट पर डिपेंड होगा। जो पैसेज आएगा जिसमें विजुअल इनपुट भी हो सकता है, जैसे अगर कोई पिक्चर दे दी, कोई चार्ट वगैरह आपको दे दिया, कोई डाटा वगैरह दे दिया, जैसे रेशियो वगैरह का जो, अ, गणित से रिलेटेड, मैथ से रिलेटेड जो होता है, स्टैटिकल डाटा, सांख्यिकी जिसे हम कहते हैं, कोई डाटा दे दिया, कोई चार्ट दे दिया या फिर कोई पिक्चर दे दी, तो उससे रिलेटेड आप एक जो है कोई पैसेज दे सकते हैं जिसकी वर्ड लिमिट जो है 300 और 350 वर्ड्स होगा, जिसमें वो आपको जो है एनालिसिस देखेंगे और क्या आपने जो है उसकी व्याख्या की है। इंटरप्रिटेशन इज द सेंस व्याख्या। तो उसमें भी आपके 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं आपको आउट ऑफ 12 क्वेश्चंस, और पर क्वेश्चन जो है वो 1 मार्क्स का होगा। तो टोटली आपके दो जो है पैसेज आएंगे और 10 10 मार्क्स के, जो टोटली 20 मार्क्स के होंगे। Total length of two passage to be 700 750 words. तो इसके जो दोनों पैसेज के जो वर्ड्स लिमिट है, ये जो पैसेज के जो वर्ड्स हैं वो टोटल 700 टू 750 वर्ड्स के होंगे। Okay, part second, total length जो रहेगी दोनों पैसेज की जो वर्ड लिमिट है 700 टू 750 वर्ड्स की रहेगी, दोनों पैसेज को मिला के। ओके, नेक्स्ट हमारा जो पार्ट रहेगा लिटरेचर टेक्स्ट बुक, जिसमें हमारे जो है, अ, इस बार लिटरेचर से जो है रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे जो आपकी टेक्स्ट बुक दे रखी है। थर्ड क्वेश्चन आपका रहेगा multi choice questions based on an extract from drama prose to test interference, evaluation and vocabulary. Any one out of two extract to be done. इसमें भी आपके जो है मल्टी चॉइस क्वेश्चंस आंसर आएंगे, जो आपके जैसे ड्रामा है, प्रोज सेक्शन है, उसी में से कोई भी एक एक्सट्रैक्ट आ जाएगा। एक्सट्रैक्ट इज द सेंस जैसे कोई पर्टिकुलर जो लाइंस वगैरह होती है, 4-5 लाइंस दे दी, उससे रिलेटेड आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया। ओके, तो इसमें जो है आपको वोकैबुलरी से रिलेटेड हो सकता है, कुछ क्वेश्चन बेस्ड हो सकता है, जो लाइंस दे रखी है उनमें से दो एक्सट्रैक्ट दे रखे होंगे आपको, उनमें से आपको एक करना है, जिसमें 5 क्वेश्चंस है होंगे एक एक्सट्रैक्ट में, जो पर मार्क्स जो है 1 मार्क्स होगा, totally 5 marks. Okay, 4 questions Multi choice questions based on an extract from poetry to test analysis and interpretation, any one out of two extract to be done. In the same way, जैसे फर्स्ट थर्ड क्वेश्चन आपका मल्टी चॉइस था, in the same way four जो है मल्टी चॉइस क्वेश्चन बेस्ड ही होगा। इसमें भी दो एक्सट्रैक्ट आएंगे आपको और दोनों में से आपको एक करना है और ये आएगा आपके पोइट्री सेक्शन से। पोइट्री सेक्शन से कोई भी पैराग्राफ दे दिया या कोई भी स्टेंजा दे दिया और उससे रिलेटेड आपको जो है फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे और फाइव क्वेश्चन जो है वो वन मार्क्स का होगा एक क्वेश्चन। ओके, सो फाइव जो है मार्क्स का ये भी होगा, टोटल टेन मार्क्स। ओके, तो टेन मार्क्स का आपका जो है लिटरेचर सेक्शन का आएगा। Now the grammar section, grammar section fifth question आपका रहेगा ten multi choice questions out of twelve. आपके जो है ट्वेल्व क्वेश्चन आएंगे ग्रामर सेक्शन में, जिसमें से आपको कितना करना है, टेन मार्क, टेन क्वेश्चन करने हैं। To be answered and question shall be based on the following. अब यहाँ पर आपको जो दे रखा है कि टेन मल्टी चॉइस क्वेश्चंस करने हैं आपको आउट ऑफ ट्वेल्व, जो आंसर देने हैं आपको, और क्वेश्चन किस तरीके से होंगे वो देखते हैं ग्रामर सेक्शन। ओके, सो आपके जो ग्रामर से फॉलो जो रहेंगे कि आपको इस बेस पे ही आपके जो है क्वेश्चंस आएंगे ग्रामर सेक्शन में। Tense, modal, subject verb concord, reported speech, commands and request, statements, questions and determiners. आपके जो ग्रामर के जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो इन्हीं चैप्टर्स में से आएंगे। जैसे फिल इन द ब्लैंक्स हैं आपके, उस तरीके से मल्टी चॉइस टाइप क्वेश्चंस हैं वो आएंगे, ठीक है। सो, uh, सीबीएसई ने जो है ग्रामर सेक्शन में कई चैप्टर डिलीट भी किए हैं। सो मैं आपको बता दूं यहाँ पर डिलीटेड में है use of passive voice, clauses, noun, adverb, relative and prepositions, जो सीबीएसई ने डिलीटेड किया है ग्रामर सेक्शन से सीबीएसई क्लास टेंथ में। ओके, पार्ट बी हमारा रहेगा सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो फोर्टी मार्क्स का होगा आपका, जिसमें क्या-क्या क्वेश्चंस आएंगे। सबसे पहले है राइटिंग सेक्शन, पार्ट फर्स्ट आपका था रीडिंग सेक्शन, सेकंड है हमारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो फोर्टी मार्क्स का आएगा। So writing section question first, formal letter, word limit hundred to one twenty words based on a given situation. One out of two questions is to be answered और फाइव मार्क्स। अब आपका जो है फॉर्मल जो है लेटर्स आएंगे, जैसे बिजनेस से रिलेटेड कुछ भी हो सकता है, आपके इंक्वायरी का हो सकता है, कोई अगर, अ, इंक्वायरी करनी है, कुछ पूछना है, कोई ऑर्डर देना है, तो उससे रिलेटेड जो भी लेटर्स होते हैं वो लेटर आएंगे जो आपको 100 से 120 वर्ड्स में लिखना है। जो कोई भी आपको एक सिचुएशन दे रखी होगी उसी बेस पे आपको जो है लेटर लिखना है। दो लेटर आपको दिए जाएंगे जिसमें से आपको एक अटेम्प्ट करना है और वो लेटर जो है वो 5 मार्क्स का होगा। Second question, writing an analytical paragraph. Word limit 100 to 120 words based on a given outlines, data, chart, clues and 1 out of 2 question is to be answered. अब जो सेकंड क्वेश्चन है आपका, उसमें है आपका राइटिंग जो है वो एक पैराग्राफ आएगा आपका, एक एनालिटिकल पैराग्राफ जिसकी लिमिट होगी 100 टू 120 वर्ड्स। जो किस बेस पे लिखना है आपको वो पैराग्राफ, या तो आपको कुछ हिंट्स दे रखा होगा, कुछ आउटलाइंस दे रखी होगी, या कोई डाटा दे रखा होगा, या किसी से रिलेटेड कोई चार्ट दे रखा होगा, कोई क्लूज दे रखा होगा, उससे रिलेटेड आपको एक पैराग्राफ लिखना है। उसमें भी आपको दो क्वेश्चंस मिलेंगे, दोनों क्वेश्चन में से आपको एक अटेम्प्ट करना है और ये भी 5 मार्क्स का होगा। तो टोटल आपका हो गया सब्जेक्टिव 10 मार्क्स। ओके, literature, literature में आपका थर्ड क्वेश्चन रहेगा जो टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है 40 मार्क्स के, जिसमें से 10 मार्क्स मैं बता चुकी हूँ आपको लेटर और पैराग्राफ आपके ये दो चीज आएगी। 10 मार्क्स हो गए हमारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस। literature सेक्शन में है third question, 4 out of 6 short answer type questions to be answered in 20 और 30 words each from First Flight and Footprints Without Feet. 2 out of 3 from First Flight and 2 out of 3 from Footprints Without Feet. Okay, आपको जो है टोटल 6 क्वेश्चन मिलेंगे शॉर्ट टाइप के, जिसमें से आपको 4 अटेम्प्ट करने हैं। अब वो किसमें से, जिसमें से आपको 20 टू 30 वर्ड्स में ही वो आंसर लिखना है, जो आपके फर्स्ट फ्लाइट बुक से और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट दोनों बुक से ही आपके बराबर क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से 3 क्वेश्चंस आएंगे आपके फर्स्ट फ्लाइट में से, जिसमें से आपको 2 अटेम्प्ट करना है, और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से भी 3 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपको 2 अटेम्प्ट करने हैं। तो टोटल 2 आपको फुटप्रिंट्स में से करना है और 2 आपको फर्स्ट फ्लाइट में से करना है। टोटल 4 क्वेश्चंस करने हैं आपको, जिसमें से आपको जो है 2 मार्क्स का जो है पर क्वेश्चंस रहेगा, टोटल 8 मार्क्स। 4 क्वेश्चंस है आपका, 4 out of 6 short answer type questions to be answered in 40 to 50 words each from First Flight and Footprints Without Feet. 2 out of 3 from First Flight and 2 out of 3 from Footprints Without Feet. Same way आपके इसमें से भी आपको 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 6 क्वेश्चन आएंगे, वो भी शॉर्ट टाइप आंसर, जो इस बार आपको 40 टू 50 वर्ड्स में लिखना है। ओके, जिसमें से फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट दोनों में से ही क्वेश्चन आएंगे। 3 क्वेश्चंस आपके जो है फर्स्ट फ्लाइट में से आएंगे, जिसमें आपको 2 अटेम्प्ट करना है, और सेम वे में फुटप्रिंट्स विदाउट फीट इसमें से भी आपके 3 क्वेश्चन आएंगे और आपको 2 अटेम्प्ट करने हैं। ओके, सो टोटल आपका 3 मार्क्स का पर क्वेश्चन रहेगा, टोटल 12 मार्क्स। ओके, सो 30 मार्क्स हो गए आपके, 30 एंड 10, टोटल 40 हो गए आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में से। लास्ट क्वेश्चन है आपका 1 out of 2 long answer type questions from First Flight to be answered in about 10 to 120 words each to assess creativity, imagination and extrapolation beyond the text and across the text. This can be passage based question taken from a situation, plot or from the text. अब इसमें जो आपका क्वेश्चन है फिफ्थ, इसमें से आपको जो है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, 2 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे जिसमें से आपको एक करना है, जिसमें से फर्स्ट फ्लाइट में से जो है आपका 2 क्वेश्चन आएंगे लॉन्ग आंसर, आपको एक करना है। अब वो किस बेस में होगा आपका है, अ, कोई भी क्रिएटिविटी होगी, कोई भी इमेजिनेशन से, जैसे आपको कोई सिचुएशन दे दी, पैसेज दे दिया, उसी का ही कोई, अ, चैप्टर का, और आपको उससे रिलेटेड पूछ लिया, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर आपके साथ ऐसा होता तो आप क्या करते, लाइक this. तो कुछ भी सिचुएशन हो सकती है, पैसेज बेस्ड हो सकता है, प्लॉट हो सकता है, टेक्स्ट से रिलेटेड कुछ पूछ सकता है, इमेजिनेशन के हिसाब से कुछ पूछा जा सकता है। तो वो जो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन वो रहेगा आपका 5 मार्क्स का। ओके, सो लास्ट क्वेश्चन है हमारा 6 question, 1 out of 2 long answer type questions from Footprints Without Feet. अब इसमें से भी जो है आपका एक क्वेश्चन जो है आएगा फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से 2 क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन करना है, जो थीम बेस्ड हो सकता है, plot, involving interpretation, extrapolation beyond the text and inference for character sketch to be answered in about 100 to 120 words.
Okay, तो इसमें भी आपका जो है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से दो लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से आपको एक अटेम्प्ट करना है और वो भी कितना होगा, 5 मार्क्स का, जिसमें आपको या तो करेक्टर स्केच पूछ सकते हैं या कोई भी आपको सिचुएशन के हिसाब से पूछा जा सकता है कि ये व्याख्या कीजिए, या किसी भी तरीके से कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जिसकी वर्ड लिमिट रहेगी आपकी 100 टू 120 वर्ड्स। ये तो था आपका क्वेश्चन, अ, बेस्ड जो किस तरीके से था। सीबीएसई ने जो डिलीटेड किया है अभी हमारा 10th के साथ, how to tell wild animal first flight में से tree, fog, Mijbil the otter, for Anna Gregory, और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से जो है आपका डिलीट किया है the midnight visitor, a question of trust, the book that saved the earth. Okay, अब इसका जो, अ, weightage रहेगा, किस टाइप से आपका जो है क्वेश्चन वाइज जो है weightage रहेगा वो देखते हैं हम। 80 मार्क्स का आपका जो है टोटल पेपर रहेगा, ठीक है, जिसमें से फर्स्ट है रीडिंग कंप्रेशन, जिसमें conceptual understanding, decoding, analysing, inferring, interpreting and vocabulary, इससे रिलेटेड आपको जो है रीडिंग सेक्शन में पैसेज में सवाल पूछे जाएंगे, जो टोटल 20 मार्क्स का है रीडिंग और weightage है 25% का। सेकंड पार्ट हमारा रहेगा writing skills and grammar, creative expression of an opinion, reasoning, justifying, illustrating, approaching and style and tone using appropriate format and fluency, applying conventions, using integrated structures with accuracy and fluency. इसमें आपके जो है राइटिंग स्किल से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आएंगे, ग्रामर सेक्शन आएगा जो टोटल 20 मार्क्स का होगा और weightage है 25%। इस बार जो आपका सबसे ज़्यादा पावरफुल जो रहेगा वो रहेगी आपकी टेक्सचुअल जो बुक्स है, फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, इन दोनों का इस, इस बार जो है 50% का पार्टिसिपेशन रहेगा। हमेशा सिर्फ ये, अ, 30 मार्क्स का हुआ करता है, लेकिन इस बार ये जो है 40 मार्क्स का रहेगा आपका, जिसमें है literature text book and सब, अ, सप्लीमेंट्री रीडिंग टेक्स्ट, जिसमें recalling, reasoning, appreciating, applying literary convention, illustrating and justifying etcetera. Extract relevant information, identify the central theme, sub-theme, understanding the writer's message and writing fluently. तो इससे रिलेटेड जो है आपका लिटरेचर बेस्ड जो है सवाल आएंगे जो 40 मार्क्स। इस बार जो लिटरेचर जो रहेगा आपका वो 40 मार्क्स का रहेगा, टोटल 50%। तो इसीलिए बोर्ड के अकॉर्डिंग 20, अ, जो 80 मार्क्स का आपका जो पेपर रहेगा वो इस हिसाब से रहेगा।
Thank you for watching. If you like my videos, please hit the bell icon for more updating videos and subscribe my channel naz pathshala. Thank you. Take care. Bye bye.